हेलो गाइज, नमस्कार, प्रणाम। मैं निर्भय सर आप लोगों के लिए लेके आ चुके हैं झारखंड एसएससी सीजीएल का साइंस का सेट नंबर 6, जिसमें आप लोग को टोटल मैं 30 क्वेश्चन बताने वाला हूं। इससे पहले मैं 5 सेट करवा रखा हूं और वो 5 को सेट जो करवाया हूं उसमें बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन अच्छे अच्छे लेवल का क्वेश्चन करवाया हूं। तो आज आप लोग क्लास देखने के बाद पिछले 5 जो लेक्चर करवाया हूं साइंस का वो जरूर देखिएगा। आपके झारखंड सीजीएल का एग्जाम में, चाहे वो झारखंड सीजीएल का एग्जाम हो, चाहे वो झारखंड जेई का एग्जाम हो, चाहे वो झारखंड मैट्रिक लेवल का एग्जाम हो, है ना, चाहे वो झारखंड उत्पाद सिपाही का एग्जाम हो, यानी झारखंड के हर एक एग्जामों में ये यहां से क्वेश्चन आएंगे मेरे दोस्तों, है ना। तो एकदम टारगेट करके पढ़ना है और इस बार झारखंड का हर एक एग्जाम को बेटा उड़ा देना है। कैसे? ऐसे। कैसे मेरे दोस्त? ऐसे। तो आइए ना लेट करेंगे ना वेट करेंगे और सीधे क्लास को क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे एकदम तूफानी अंदाज में। तो मेरे दोस्त, मेरे भाई और मुझे चाहने वाले झारखंड के सीजीएल के तैयारी करने वाले, झारखंड उत्पाद सिपाही की तैयारी करने वाले, झारखंड में जेई का तैयारी करने वाले, है ना मेरे दोस्त, एकदम हो जाओ तैयार, क्योंकि मैं करवाने वाला हूं सीधे रूप से क्वेश्चन को बर्बाद। अच्छा हाँ, एक सूचना मैं आप लोग को देना चाह रहा हूं कि ये जो शुक्रवार से आप देख रहे हो, यहां पर लिखा हुआ है शुक्रवार से डेली लाइव आएंगे शाम का 6 बजे। अभी जो ये क्लास है मेरे दोस्त, मैं क्या करता हूं आपको अच्छी खासी एक बढ़िया से वीडियो बना के अपलोड कर देता हूं, लेकिन आप लोग का डिमांड इतना आ रहा है, इतना आ रहा है कि सर लाइव क्लास कब होती है, कब होती है, कब होती है, कब होती है। मैं तबाह हो गया हूं, परेशान हो गया हूं। तो मैंने सोचा बच्चे को अब चाहिए लाइव क्लास, तो लाइव क्लास मैं आऊंगा शाम में 6 बजे। आप लोग ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ने की कोशिश कीजिएगा। आप लोग को एकदम टारगेट दे दूंगा, जितना से जितना ज्यादा बच्चों को आप लाइव लेके आएंगे मैं समझ जाऊं उतना ही बेहतरीन और उतना ही जबरदस्त तैयारी आपको करवाऊंगा। और जब शुक्रवार से जब मैं लाइव आऊंगा ना मेरे दोस्तों, तो आप लोग को क्लासेज में है ना मैथ भी करवाऊंगा लाइव, यानी कि आप लोग को मैं मैथ भी लाइव करवाऊंगा, रीजनिंग भी लाइव करवाऊंगा, है ना, साइंस भी लाइव होगी। यानी ये सब सारी जो क्लासेस आपको दिख रही है वो सब का सब आपको लाइव मिलेगी। लेकिन हाँ, इसके लिए गुरुदक्षिणा के रूप में आपको एक काम करना पड़ेगा, ज्यादा से ज्यादा बच्चों को शेयर करना पड़ेगा, ज्यादा से ज्यादा बच्चों को लाइव लाने पड़ेंगे मेरे दोस्तों। तभी तो मैं झारखंड सीजीएल, झारखंड उत्पाद सिपाही, झारखंड जेई और झारखंड में चाहे वो पुलिस का हो चाहे वो दरोगा का हो, बेटा एकदम बर्बाद कर देंगे इस बार, पक्का बर्बाद कर देंगे। तो चलिए नो लेट करते हैं और सीधे आज के जो 30 क्वेश्चन है सबसे पहले इसको बर्बाद करते हैं। तो ये देखिए आपके पास है ये साइंस का सेट नंबर 6 लेके आए। सातवां यानी कि आठवां जो सेट होगा वो आप लोग के लिए लाइव होगा, ठीक है। तो चलिए no late no wait, question number 1, ये देखिए क्वेश्चन नंबर वन है मेरे में, तो जल्दी से बताइए क्या इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर जो वन है आपका, इसका जवाब जल्दी से मुझे Comment Box में चाहिए, क्या होगा इसका जवाब। देखिए पहला क्वेश्चन है कि शरीर में डॉट डॉट की गंभीर कमी के कारण क्वाइसियोरकर रोग हो जाता है। ये क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है और ये भारत के विभिन्न एग्जामों में बहुत बार पूछी गई है। एकदम आप previous year paper को देखना तुम्हें मिल जाएगा, या फिर वैसे बच्चे जो पिछले दो तीन साल से तैयारी कर रहे हैं उनको पता होगा कि ये क्वेश्चन का कितना महत्व है मेरे दोस्तों। तो शरीर में किसकी है ना डॉट डॉट की गंभीर कमी से क्वाइसियोरकर रोग हो जाता है। पहला है लौह, दूसरा है विटामिन के, तीसरा है कैल्शियम, चौथा है प्रोटीन। क्या आपको पता है? क्या आपको पता है? तो जल्दी से Comment Box में दे दो आंसर, और नहीं तो मैं बताता हूं, इसे प्यार से सुन लो। इसका जो राइट आंसर है प्यारे मित्र वो है आपका प्रोटीन। इसका क्या आंसर होगा? प्रोटीन। क्या आंसर होगा? प्रोटीन। अब आइए इससे रिलेटेड आपको विशेष जानकारी देते हैं। देखिए ये जानकारियां आपको रखना है। शरीर में प्रोटीन की गंभीर कमी के कारण क्या रोग होती है? तो रोग होती है क्वाइसियोरकर, है ना। एक तो क्वाइसियोरकर होता है और दूसरा अगर प्रोटीन की कमी के कारण बोले तो यह होता है मेरास्मस। दो रोग हमारे बच्चों में देखने को मिलते हैं प्रोटीन की कमी की वजह से। एक रोग होता है जिसे बोलते हैं क्वाइसियोरकर, दूसरा रोग जो प्रोटीन की कमी के कारण बच्चों में होती है उसे बोलते हैं मेरास्मस। अब होता क्या है, ये जो मेरास्मस रोग होती है इसे हम लोग सूखा रोग कहते हैं, है ना। इसमें क्या होता है कि तथा क्वाइसियोरकर जो होते हैं ये भी रोग हो जाता है। भोजन में प्रोटीन की कमी से शारीरिक एवं मानसिक वृद्धि क्या होता है, रुक जाता है। आप लोग को पता है कि जीरो से लेकर चौदह वर्ष की आयु तक के बच्चों को प्रोटीन की अच्छी मात्रा लेनी चाहिए, है ना, क्योंकि प्रोटीन के लेने से बॉडी का विकास बहुत ही बेहतरीन होता है। और अगर आपके शरीर में प्रोटीन की कमी हो जाएगी तो अनेक प्रकार की बीमारियां देखने को मिलती है। इसी कारण है कि प्रोटीन को हम लोग बॉडी बिल्डर के नाम से भी जानते हैं। जिम करने वाले प्रोटीन का ज्यादा सेवन करते हैं, क्यों? ताकि उनकी बॉडी में उभार नजर आए, यानी बॉडी उनका खिला हुआ नजर आए। तो याद रखना, protein is the body builder of our life. Okay my dear, अरे ओके जोहार साथी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, है ना। आइए देखते हैं, लिखा हुआ कि प्रोटीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? जे वर्जिलियस ने किया था, ठीक है ना। आगे, प्रोटीन अत्यंत जटिल क्या है? नाइट्रोजन युक्त पदार्थ है, यानी प्रोटीन में क्या होती है? नाइट्रोजन होती है, है ना। लगभग 20 अमीनो अम्ल के भिन्न भिन्न संयोजन से होती है। मानव शरीर में विटामिन के की कमी होने से रक्त में क्या होता है? थक्का बन जाता है। अगर हमारे शरीर में विटामिन के की अगर कमी पाई जाए ना, तो हमारे जो ब्लड है ना वो अपने आप क्या हो जाती है? जमना स्टार्ट हो जाती है। विटामिन के की कमी होने से रक्त का थक्का नहीं बन पाता है, एकदम याद रखना। यानी विटामिन के अगर कम जाएगा बॉडी में तो ब्लड कोगुलेटिंग नहीं हो पाएगा, ब्लड का कोगुलेशन नहीं हो पाएगा, जम नहीं हो, जमेगा नहीं, तुम्हारी रक्त क्या हो जाएगी? बर्बाद में बह जाएगी और अंत में क्या हो जाती है?
जान चली जाती है। तो चलिए इतनी विशेष विशेष जानकारियां आपको लेकर आता हूं, और जब लाइव पढ़ाऊंगा ना मेरे दोस्त तो और मजा आएगा। तो अगर आप लोग चाहते हो कि सर लाइव क्लास लें तो मेरे दोस्तों शुक्रवार को शाम के छह बजे लाइव आना मत भूलना, एकदम बर्बाद कर दूंगा, बर्बाद कर दूंगा। झारखंड सीजीएल में, झारखंड उत्पाद सिपाही में, झारखंड दरोगा में, झारखंड जेएसएससी में जितने भी क्वेश्चन पूछे हुए हैं एक एक क्वेश्चन लेके आऊंगा तेरे पास और पूरा बर्बाद कर दूंगा। पूरा प्रीवियस ईयर ऐसा सॉल्व करूंगा बेटा, ऐसा सॉल्व करूंगा कि तुम्हें एकदम परेशान कर दूंगा, एकदम ऐसा उड़ा दूंगा। आओ, खनिज कार्नोटाइट का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। हमसे पूछा गया है प्यारे मित्र कि खनिज जो कार्नोटाइट है इसका एक महत्वपूर्ण स्रोत है। कार्नोटाइट का एक महत्वपूर्ण स्रोत है कौन? तांबा, जस्ता, लोहा, यूरेनियम। क्या आपके पास इस क्वेश्चन का जवाब है? अगर जवाब है तो Comment Box में दीजिए, अन्यथा मैं बता रहा हूं इसका जो राइट आंसर है वो है यूरेनियम। क्या है मेरे दोस्त? तो आप बोलोगे सर इसका राइट आंसर है यूरेनियम। आइए अब इससे रिलेटेड मैं आपको बताता हूं कुछ फैक्ट्स। ये देखिए कुछ फैक्ट आपके पास है। कहता है खनिज कार्नोटाइट यूरेनियम का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। यूरेनियम को आशा धातु कहा जाता है। यह भी आपके पिछले एग्जामों का पूछा हुआ प्रश्न है कि यूरेनियम को क्या कहा जाता है, तब आपको राइट आंसर देना है आशा धातु कहते हैं। भारत में यूरेनियम का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? आपका ही राज्य झारखंड में होता है। सबसे ज्यादा यूरेनियम अगर पूरे भारत में कहीं होती है तो आपके राज्य झारखंड में होती है। यूरेनियम धातु का निष्कर्षण मुख्यतः उसके अयस्क पिंच ब्लेंड से किया जाता है। यह भी क्वेश्चन आपके एग्जाम का पूछा हुआ है कि पिंच ब्लेंड किसका अयस्क है, तो आपको बताना है यूरेनियम का है। यूरेनियम कार्बाइड का उपयोग हैवर विधि में अमोनिया के उत्पादन में उत्प्रेरक के रूप में किया जाता है। जस्ता जिंक ब्लेंड और कैलामाइन यस्क के रूप में प्रचुर मात्रा में मिलता है। लोहा मानव रक्त के हीमोग्लोबिन में भी उपस्थित रहता है। ये जो लोहा होता है ना वो इन द फॉर्म ऑफ खनिज लवण हमारे क्या होते हैं, हमारे ब्लड में भी पाई जाती है। यही कारण है कि यह मानव रक्त का जो रंग होता है वो लाल होता है। चलिए प्यारे मित्र, इतनी विशेष विशेष जानकारियां आपके लिए लेके आता हूं, तो आपका फर्ज बनता है कि एक बार अगर हमारी क्लास अच्छी लग रही होगी तो क्लास को क्या कर दे, लाइक कर दे, और अगर मजा से समझ में आ रहा है तो इज्जत के साथ क्लास को शुरू से अंत तक देखें। तो आइए क्वेश्चन नंबर तीन पे आते हैं। निम्नलिखित में से किस रोग के प्रतिरोधक क्षमता के लिए बीसीजी का टीका दिया जाता है? बीसीजी का टीका किन रोगों के लिए लगाया जाता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। पहला ऑप्शन है चिकन पॉक्स, दूसरा ऑप्शन है पोलियो, तीसरा है तपेदिक, चौथा है अस्थमा। तपेदिक को ही हम लोग बोलते हैं यक्षमा यानी कि ट्यूबरक्लोसिस। तो अब बताइए इनमें से क्या आपको पता है कि बीसीजी का टीका किन के लिए लगाया जाता है? टीका लगा दो, टीका बेटा सुई भोंक दो, उसी को बोलते हैं टीका लगा दिया। तो बताओ मेरे दोस्त, बताओ मेरे भाई, बताओ मेरे जोहार साथी, क्या आंसर होना चाहिए? तो इसका जो राइट आंसर है ना प्यारे मित्र, वो है हमारा तपेदिक, जिसे हम लोग बोलते हैं ट्यूबरक्लोसिस। आइए अब हम आपको हमेशा की तरह फिर से कुछ फैक्ट्स दिखाने की कोशिश करते हैं। ये देखिए रहा, तपेदिक रोग के प्रतिरोधक क्षमता के लिए है ना बीसीजी का टीका लगाया जाता है। आपके एग्जाम में यह पूछा हुआ है कि बीसीजी का फुल फॉर्म क्या होता है, क्या आपको पता है? जल्दी से Comment Box में बताओ तो कि बीसीजी का फुल फॉर्म क्या होता है मेरे जोहार साथी। तपेदिक रोग को याचमा, इसी को बोलते हैं याचमा या काक रोग भी कहते हैं। यह एक संक्रामक रोग है जो माइक्रोबैक्टीरिया ट्यूबरक्लोसिस नामक जीवाणु से कारण उत्पन्न होता है। यह भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि जो टीबी है वो किसकी वजह से होती है, तो आपको याद रखना है कि बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु की वजह से होती है। पूछा जाएगा टीबी कौन से बैक्टीरिया के कारण फैलती है, तब आपको राइट आंसर देना पड़ेगा माइक्रो माइक्रोबैक्टीरिया ट्यूबरक्लोसिस से फैलती है। तपेदिक रोग के उपचार के लिए है ना स्ट्रेप्टोमाइसिन का इंजेक्शन दिया जाता है। किसका इंजेक्शन दिया जाता है? स्ट्रेप्टोमाइसिन का इंजेक्शन दिया जाता है, है ना। बिलियन बिलिसिन तपेदिक रोग की नवीनतम दवा है। अल्बर्ट सेविन, अल्बर्ट सेविन उन्नीस सौ सत्तावन में मुख्य रूप से लेने वाली पोलियो ड्रॉप की खोज करने, है ना, करने वाले थे। बताइए अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि पोलियो ड्रॉप की खोज किसने किया, तब आपका राइट आंसर होगा अल्बर्ट सेविन। तो इतने बेहतरीन बेहतरीन चीजें आपको लेकर आते हैं, यानी क्वेश्चन तो करवाते हैं एक, लेकिन उससे अधिकतम जानकारी मैं दे देता हूं ताकि मेरे बच्चे क्वेश्चन से अगर हटकर भी आपसे पूछ लिया जाए तो मेरे जोहार साथी भटकेंगे नहीं बेटा, बेटा सीधे सटा सटा के चलेंगे और जवाब दे देंगे। चलिए मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे मित्र, मेरे चाहने वाले प्यारे बच्चे, अगले क्वेश्चन पे चलता हूं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर है चार, जो आपको करेगा लाचार। कैसे? ऐसे, निम्नलिखित में से कौन सा कच्चे तेल से बना उत्पाद नहीं है? यानी आपको यह बताना है कि इन चार में से कौन सा ऐसा उत्पाद है जो कच्चे तेल से नहीं बना है। पहला है एंथ्रेसाइट, दूसरा है गैसोलीन, तीसरा है डीजल, चौथा है डामर। <laughs> जल्दी से बताओ, डामर डांस मत करना मेरे दोस्त, डामर क्या है बताओ जल्दी। तो इन चारों में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है है ना, जो कच्चे तेल के बना उत्पाद नहीं है। क्या आपको पता है इसका आंसर? अगर पता है Comment Box में बताइए, और नहीं तो फिर हमारा जवाब सुनिए। कैसे? ऐसे। तो इसका जो राइट आंसर है वो एंथ्रासाइट है। क्लियर है मेरे दोस्त, क्या है? एंथ्रासाइट। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और कुछ स्पेशल सी जानकारियां हासिल करते हैं। आइए, आपका इंतजार है। नेक्स्ट ये देखिए, हम कुछ जानकारियां आपके लिए लेके आए हैं। एंथ्रासाइट कच्चे तेल से बना उत्पाद नहीं है। एंथ्रासाइट कोयले की सबसे अच्छी किस्म है। यह भी आपसे पूछा हुआ क्वेश्चन है कि बताइए कि कोयले की सबसे अच्छी किस्म का क्या नाम है, है ना। या फिर क्वेश्चन ऐसे पूछ लिया जाता है कि कोयले में, है ना, किस प्रकार के कोयले में कार्बन की प्रतिशत सबसे ज्यादा होती है। तो ये भी आपको याद रखना है। बताइए कल जल्दी से Comment Box में Type करके कि निम्नलिखित में से कौन सा कोयले, यानी कि कौन सा कोयला में कार्बन का प्रतिशत सबसे ज्यादा होता है। तो बताया इसका जो रंग होता है मेरे दोस्त वो काला होता है। डीजल एक प्रकार का तैलीय द्रव है जो हाइड्रोकार्बन है। क्या है? एक हाइड्रोकार्बन है जो पेट्रोलियम के प्रभावी आसवन के प्रयोग किया जाता है। गैसोलीन एक तरल ईंधन है जो पेट्रोलियम तेल से प्राप्त होता है। डामर का प्रयोग सड़क निर्माण, उड़ान पट्टी निर्माण इत्यादि में होता है। तो आपको ये पता चल गया है ना कि जो कोयले की जो सबसे अच्छी किस्म है उसे बोलते हैं एंथ्रासाइट। और एंथ्रासाइट में कोयले जो कार्बन की प्रतिशत है वो कितना है, मैंने आपसे पूछा है, Comment Box में बताइए। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस बीमारी को तीन डी की बीमारी के नाम से भी जाना जाता है? कितने डी भाई? तो तीन डी की बीमारी से जाना जाता है। इसमें डिमेंशिया, डायरिया और डर्मेटाइटिस शामिल है। जल्दी से बताइए, क्या आप जानते हो तो आंसर बताओ। पहला ऑप्शन में है स्कर्वी, दूसरा है ऑस्टियोपोरोसिस, तीसरा है जीरोफैथेलेमिया, चौथा है प्लेग्रा। क्या आपको इसका जवाब पता है, है ना? अगर जवाब पता है तो आपकी समय सीमा होती है स्टार्ट। मैं आपको पंद्रह सेकंड का समय दिया, उसके बाद मैं इस क्वेश्चन को बर्बाद कर दूंगा। क्या कर दूंगा? बर्बाद कर दूंगा। तो अगर ये क्वेश्चन समान विज्ञान के रूप में JSSC CGL में आता है तो इसे कैसे बर्बाद करोगे, ये कला मैं आपको सिखाता हूं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका प्लेग्रा। इसका राइट आंसर क्या है मेरे दोस्त? प्लेग्रा। प्लेग्रा को हम लोग थ्री डी का आपको रोग कहते हैं। आइए इससे जानकारी लेते हैं। क्या लिखा हुआ है? प्लेग्रा बीमारी को तीन डी की बीमारी के नाम से भी जाना जाता है। इसमें डिमेंशिया, डायरिया, डर्मेटाइटिस क्या है, शामिल है। प्लेग्रा चर्मदाह है, यानी कि स्किन से रिलेटेड है। यह विटामिन बी थ्री की कमी से होता है। जल्दी से मुझे Comment Box में Type करके बताइए कि विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या है, यानी केमिकल नेम क्या है। मैं एक एक क्वेश्चन आपसे Comment Box में जवाब के रूप में मांगूंगा। जल्दी से बताइए कि जो विटामिन बी थ्री है उसका केमिकल नेम क्या है।
प्लेग्रा रोग में जीभ, त्वचा पर दाने और पपड़ियां पड़ जाती है, ठीक है ना। Vitamin B, vitamin B one को थायमिन कहा जाता है। क्या कहा जाता है मेरे दोस्त? थायमिन कहा जाता है। और मुझे जल्दी से Comment Box में यह भी बताइए कि विटामिन बी वन की कमी से कौन सी बीमारी होती है। मैं ये सब क्वेश्चन आपको करवा रखा हूं, यही कारण है कि मैं आपसे जवाब मांग रहा हूं Comment Box में। क्लियर है मेरे दोस्त? चलिए अब हम लेते हैं अगले क्वेश्चन। ये देखिए क्वेश्चन नंबर छह है, कहता है कि डॉट डॉट शरीर के भीतर मुख्य रूप से हृदय या फेफड़ों में उत्पन्न होने वाली ध्वनियों को सुनने के लिए उपयोग किया जाने वाला एक चिकित्सा उपकरण है, यानी डॉक्टर लोग इस्तेमाल करते हैं। पहला ऑप्शन है पेरिस्कोप, दूसरा है स्टेथोस्कोप, तीसरा ऑप्शन है क्लाइडोस्कोप और पांचवा ऑप्शन है टेलीस्कोप। किसका इस्तेमाल हम लोग साउंड को सुनने के लिए यानी ध्वनि को सुनने के लिए करते हैं? तो आप लोग देखते हो ना, डॉक्टर के पास जाओगे बेटा तो आला लगाता है। क्या लगाता है? आला। ऐसे चेक करता है, यहाँ चेक करता है, यहाँ चेक करता है, यहाँ चेक करता है, कभी कभी पीठ में भी चेक करता है। तो वो जो लगाता है ना, वो एक मशीन है जिसे बोलते हैं स्टेथोस्कोप। उसके माध्यम से जो डॉक्टर होते हैं ना, वो हमारे हृदय की कंपन यानी कि साउंड को सुनकर ये पता लगाते हैं कि किस प्रकार का डिफेक्ट इनके बॉडी में चल रही है, ठीक है ना, हमारे हृदय की गति क्या है, है ना। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, उससे कहते हैं हम लोग स्टेथोस्कोप, यानी option number B will be the right answer of this question. Next, अब मेरे प्यारे मित्र इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट भी हम लोग देखेंगे। आइए, स्टेथोस्कोप शरीर के भीतर मुख्य रूप से हृदय या फेफड़ों में उत्पन्न होने वाली ध्वनियों को सुनने के लिए उपयोग किए जाने वाला एक चिकित्सा उपकरण है। पेरिस्कोप परिदर्शी द्वारा तिरछे द्वारा छिपे हुए चीजों को देखने के लिए उपयोग किया जाता है। पेरिस्कोप का इस्तेमाल हम लोग करते हैं, आपको पनडुब्बी वगैरह में लोग करते हैं, ठीक है ना। समुद्र की स्थल को, समुद्र के जो सरफेस है उसके स्थल पर कुछ अगर हलचल चल रही है तो उसमें इस्तेमाल किया करते हैं। पेरिस्कोप के बाद पनडुब्बी में करते हैं, मैंने बोल दिया, युद्धपोत में करते हैं, क्रूजर में करते हैं, युद्ध क्षेत्र में छिपे सैनिकों के द्वारा किया जाता है। कैलिडोस्कोप द्वारा भिन्न भिन्न प्रकार की रेखा गणितीय आकृतियों को देखा जा सकता है। तो ये सब चीज है। और आपको जल्दी से बताओ मुझे Comment Box में Type करके कि पेरिस्कोप में जिस दर्पण का इस्तेमाल करते हैं वो कौन सा दर्पण होता है, है ना। कैलिडोस्कोप में जिस दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है वो कौन सा दर्पण होता है, Comment Box में मुझे चाहिए। मैं ये सारी चीजें आपको सेट नंबर पांच तक कंप्लीट करवा चुका हूं। सेट नंबर पांच तक मैं ये सब क्वेश्चन करवा दिया हूं मेरे प्यारे मित्र। ना लेट कीजिए ना वेट कीजिए, आज Class जैसी खत्म होगा वो पूरा पांच सेट को कंप्लीट कीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु तत्वों की आवर्त सारणी में मौजूद सबसे हल्की धातु है? तो सबसे हल्की धातु पूछा है। पहला ऑप्शन है एल्यूमिनियम, दूसरा ऑप्शन है मैग्नीशियम, तीसरा ऑप्शन है लिथियम, चौथा ऑप्शन है टाइटेनियम। आपको जल्दी से Comment Box में जल्दी से बताना है। अगर आप आंसर जानते हो ना तो बेटा पांच सेकेंड भी नहीं लगेगा, लेकिन अगर तुम नहीं जानोगे बेटा तो भाई पंद्रह सेकेंड भी लग सकता है। तो जल्दी से बताइए कि भाई इसमें सबसे हल्की धातु कौन है, क्या आपको पता है? अगर पता है तो भाई लेट किस बात की, जल्दी से दे दनादन दे दनादन एकदम उड़ा दो बेटा एक के सैंतालीस से। तो इसका जो राइट आंसर है प्यारे मित्र वो है आपका लिथियम, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। ठीक उसी प्रकार हमेशा की तरह फिर से हम लोग फैक्ट देख फैक्ट देखेंगे। देखिए क्या बोला, लिथियम जो है वो धातु तत्वों की आवर्त सारणी में मौजूद सबसे क्या है, हल्की धातु है। तो अगर ये पूछा जाए कि सबसे हल्की धातु कौन है तो बोलना है लिथियम। अब अब हम आपसे पूछेंगे Comment Box में फिर से कि सबसे भारी धातु का नाम क्या है, जल्दी से जवाब दे दो मेरे दोस्त। इस तरह से पढ़ोगे ना बेटा तो झारखंड सीजीएल नहीं, झारखंड सीजीएल के पापा का जो एग्जाम होगा ना बेटा वो भी तुम निकाल दोगे। क्यों? क्योंकि मैं तुमसे क्वेश्चन पूछता हूं और अगर तुम जानोगे तो Comment Box में जवाब दोगे। इस तरह से आपकी नॉलेज क्या होती जाएगी, बढ़ते चली जाएगी और एक दिन एक समय ऐसा आएगा कि बेटा जो पूछा जाएगा तुम सब जान जाओगे। तो चाहिए टीचर वैसा वाला जो Comment Box में क्या बोले कि जवाब दो, क्या दो, जवाब दो। तो बताओ जल्दी से, धातुएं आघात वर्ध होते हैं, यह भी काफी अच्छा क्वेश्चन है कि धातु का एक क्या है विशेषता है कि क्या होते हैं, आघात वर्ध होते हैं। इनको हथौड़े से पीट पीट कर चादर के रूप में क्या करते हैं, परिवर्तित किया जाता है। कहता है सबसे जो तन्य धातु है वो सोना है। यह भी आपके एग्जाम का पूछा हुआ क्वेश्चन है कि सबसे जो तन्य धातु होता है वो कौन सा होता है, तो आपको याद रखना है कि सबसे जो तन धातु होता है वो सोना होता है। धातुएं तन होते हैं अर्थात धातुओं को खींचकर लंबे तार बनाए जा सकते हैं। धातु ऑक्साइड का जलीय विलयन क्षारीय होता है। यह भी आपके केमिस्ट्री का सबसे अच्छा क्वेश्चन है कि बताइए कि धातु का जो ऑक्साइड का जो जलीय विलयन होता है वो कैसा होता है, तो आपको बोलना है कि सर धातु के ऑक्साइड का जो जलीय विलयन होता है वो क्षारीय होता है। लिथियम धातु, लिथियम धातु के हल्का होने के कारण अति अति क्रियाशीलता के कारण है ना, इसे पैराफिन मोम में लपेट कर रखा जाता है। लिथियम को किस में लपेट के रखते हैं, तो याद रखना मेरे दोस्त, लिथियम को पैराफिन मोम में लपेट के रखते हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि ये बेटा अति क्रियाशीलता होती है इनकी, है ना। चलिए लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। आठ में बोला गया है कि निम्न में से क्या ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों में से एक नहीं है, यानी कि कौन सा निम्नलिखित में से ऐसा है जो ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों में से नहीं है। पहला ऑप्शन है कोयला, सौर, पवन, ज्वार। बताइए जल्दी से जल्दी से Comment Box में Type करके बताओ मेरे जोहार साथियों कि ये जो ऊर्जा के चार स्रोत है इसमें कौन सा ऐसा स्रोत है जो गैर परंपरागत स्रोत में से नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है कोयला। कोयला जो है वो गैर परंपरागत स्रोतों में नहीं आती है। अब हम लेंगे इससे रिलेटेड कुछ जानकारी। ये देखिए, आइए जानकारी को हासिल करते हैं। लिखा है कोयला ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों में नहीं है। गैर गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत की विशेषताएं निम्न होती है। पहला, ये पृथ्वी पर असीमित मात्रा में उपलब्ध है। जितने भी गैर पारंपरिक ऊर्जा है वो क्या है लिखा हुआ, ये पृथ्वी पर असीमित मात्रा, यानी कि इसकी कोई कंट्रोल नहीं बेटा, ये बहुत एकदम छितरा फितरा इतना इतना है कि इसकी कुछ इस पे क्या है, इसके अमाउंट बहुत ज्यादा पाई जाती है। पारंपरिक स्रोतों की तुलना में ये क्या होते हैं, सस्ते होते हैं। इस प्रकार के ऊर्जा को हम लोग अच्छा एक होते हैं। ये स्रोत कमी लुप्त नहीं होते हैं। उदाहरण के लिए सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, बायोमास ऊर्जा जो है वो गैर पारंपरिक ऊर्जा का क्या है, स्रोत है। चलिए अगला बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन लेंगे बेटा, सीधे बर्बाद करेंगे मेरे दोस्त मेरे भाई, सीधे क्वेश्चन को सीधे क्या कर देंगे, बर्बाद। रिक्त स्थान में सबसे उपयुक्त विकल्प भरे, यानी हमको सबसे अच्छा वाला विकल्प क्या करना है, भरना। वे पौधे जिनसे जिनमें जिनमें पौधे के विभिन्न भाग उपस्थित नहीं होते हैं वे समूह से संबंधित है। किस समूह से संबंधित है? जिनमें विभिन्न भाग जो है वो उपस्थित नहीं होती है, वो किन समूह से संबंधित होती है, ये आपसे पूछा गया। पहला है फेनेरोगेम्स, थैलोफाइट, टेरिडोफाइट, ब्रायोफाइट। किससे संबंधित नहीं है बताओ, किससे संबंधित है? आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि रिक्त स्थान में सबसे उपयुक्त विकल्प हमको भरना है। वे पौधे जिनमें पौधे के विभिन्न भाग उपस्थित नहीं होते हैं, पौधे के विभिन्न भाग उपस्थित नहीं होते हैं, उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है थैलोफाइट। यानी option number B will be the right answer of this question. Next आइए जानकारी लेते हैं। ये देखिए जानकारी, कहता वे पौधे जिसमें पौधे के विभिन्न भाग उपस्थित नहीं होते हैं वे थैलोफाइट समूह से संबंधित हैं। थैलोफाइटा वर्ग में कौन कौन आता है? शैवाल आता है, कवक आता है, जीवाणु मुख्य रूप से आते हैं। यानी कि शैवाल, कवक और जीवाणु ये किस ग्रुप पे आते हैं? थैलाफाइट।
शैवाल उत्पादक जगत का सबसे सरल क्या है? एक जलीय पौधा है। शैवाल का अध्ययन करना क्या कहलाता है? तो कहलाता है आपको फाइकोलॉजी। तो जल्दी से Comment Box में Type करके बताओ कि बेटा कवक का अध्ययन क्या कहलाता है। कवक का अध्ययन, शैवाल का अध्ययन तो कहलाता है फाइकोलॉजी। तो कवक का अध्ययन करना क्या कहलाता है, ये सब मैं पढ़ा रखा हूं। बर्फ पर उगने वाला शैवाल का क्या नाम होता है? क्रिप्टोफाइट्स कहते हैं मेरे दोस्त, जो बर्फ पे उगता है। चट्टानों पर उगने वाला शैवाल का नाम क्या होता है? लिथोफाइट। थैलोफाइट में संवहनीय उत्तक नहीं पाया जाता है। टेरिडोफाइट अपुष्पित पादप का समूह होता है। तो आप लोग को सब कुछ बता दिया कि चट्टानों पर उगने वाले शैवाल का क्या नाम होता है, है ना। बर्फ पे उगने वाले शैवाल का नाम क्या होता है। शैवाल में मुख्य रूप से कौन आते हैं? तो भाई थैलोफाइट में मुख्य रूप से शैवाल आता है, कवक आता है और जीवाणु आते हैं। तो ये सब चीजें मेरे दोस्त आपको क्या रखनी है, याद रखनी है। अगर आप दुनिया के दौर में, अगर आप दुनिया की भीड़ से आगे निकलना चाहते हो तो दूसरों से कहीं ना आगे आपकी सोच रखनी पड़ेगी। आइए, पानी से भरे एक गिलास में रखा गया नींबू गिलास की बगल से देखने पर इसके वास्तविक आकार से बड़ा प्रतीत होता है, इसका कारण क्या है? जब आप क्या करते हो ना, कोई ग्लास लो, शीशे का एक ग्लास लो, उसमें एक छोटा सा नींबू डाल दो, उसको साइड से देखोगे तो नींबू का जो शेप है ना, जो साइज है वो बड़ा दिखाई देगा। वो पूछा ऐसा क्या कारण है जो हो जाता है। पहला ऑप्शन है प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का विवर्तन, प्रकाश का आंतरिक परावर्तन या प्रकाश का अपवर्तन। जल्दी से Comment Box में Type बताइए। आज मैं इसका सबसे सुपर ट्रिक बताऊंगा, इसके लिए मैं आपको सुपर ट्रिक बताऊंगा कि अगर जब भी इस प्रकार के क्वेश्चन आए तो कैसे बर्बाद करोगे। देखिए आपको क्या दिख रहा है कि नींबू इतना बड़ा था, वो हो गया इतना बड़ा, तो इसकी शेप में क्या हो रहा है, चेंजिंग, है ना। जब इसकी पोजीशन में क्या हो रहा है, चेंजिंग। तो जब कभी भी आपको पोजीशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाए, आपको न इधर देखना है न इधर देखना है, सीधे मारना है प्रकाश के अपवर्तन। जैसे अगर आपसे यह पूछा जाए कि पानी से भरी बाल्टी का कम गहरा दिखना, पानी से भरी बाल्टी है लेकिन आपको कम गहरा दिख रहा है, तो पोजीशन में तो बदलाव आई ना, तो क्या मारोगे, अपवर्तन के कारण। आपसे यह पूछा जाए कि पानी से भरी बाल्टी में रखी हुई छड़ का मुड़ा हुआ प्रतीक दिखना, है ना, मुड़ा हुआ प्रतीक देखना, मुड़ा हुआ यानी कि उसकी पोजीशन में क्या आ रही है, बदलाव। क्या आंसर मारोगे, अपवर्तन, है ना मेरे दोस्त। इस प्रकार के अनेकों एग्जाम्पल है, ठीक है। तो ये याद रखना, जब भी कभी क्वेश्चन में ये पूछा जाए कि पोजीशन में बदलाव, जैसे मैं तारों का टिमटिमाना, मेरे दोस्त तारों का टिमटिमाना, ये क्या बात है, पोजीशन में बदलाव, पोजीशन में बदलाव यानी कि प्रकाश के अपवर्तन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी होंगे।
आइए कुछ विशेष जानकारी देख लेते हैं। पानी से भरे एक गिलास में रखा गया नींबू गिलास की बगल से देखने पर इसके वास्तविक आकार से बड़ा प्रतीत होता है। इसका कारण है प्रकाश का अपवर्तन। प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम हैं, आपतित किरण, अभिलंब तथा अपवर्तित किरण। तीनों क्या होते हैं? एक ही समतल प्लेन में स्थित होते हैं। इन्हीं दो माध्यमों के लिए आपतन कोण की जया तथा अपवर्तन कोण की जया की अनुपात को हम लोग क्या करते हैं? एक नियतांक बोलते हैं। इसे ही कहा जाता है स्नेल्स लॉ, इसे ही कहा जाता है स्नेल्स लॉ। नेक्स्ट मेरे प्यारे मित्र, एकदम बर्बाद कर देना है साइंस को, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से किससे पुलों, लोहे के जंगले, जंगले मतलब खिड़की बोलते हैं ना, और धातुओं की बनी सभी वस्तुओं को नुकसान पहुंचता है। किससे पहुंचता है नुकसान बताओ? पुराने होने से, अम्लता होने से, अपचयन होने से या जंग लगने से? तो बेटा है लोहे के जंगले, देखिए लोहे के जंगले की बात हो रहा है। पुल, पुल में भी इस्तेमाल होता है लोहा, और धातुओं में से बनी सभी वस्तुओं को नुकसान कौन पहुंचाएगा? ये तो कॉमन सेंस वाली क्वेश्चन आ गई ना मेरे दोस्त। ये तो यहाँ पर जो नुकसान पहुंचाएगा उसको क्या नाम दिया जाएगा? जंग। जंग जो होते हैं ना, वो कोई भी लोहे के जंगले हैं या फिर कोई भी धातु का चीज है तो बेटा उसको तो नुकसान पहुंचाएगा ही मेरे दोस्त। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका क्या है? ऑप्शन नंबर डी है। अब यहां पर आइए कुछ जानकारी भी देख लेते हैं। जंगले, जंग पुल, जंग जो है वो पुलों, लोहे के जंगले और धातुओं से बनी सभी वस्तुओं को नुकसान पहुंचाता है। लोहे के ऑक्सीकरण होने के कारण लोहे पर क्या लगता है? जंग लगता है। इस बात को ध्यान रखना, लोहे में ऑक्सीकरण की वजह से लोहे में क्या लगती है? जंग लगती है। लोहे में जंग लगने के लिए ऑक्सीजन, नमी दो कारक आवश्यक हैं। अगर ऑक्सीजन के साथ साथ उसको नमी मिल गया तो समझ जाना कि उस लोहे में क्या लग जाएगी? जंग लग जाएंगी। लोहे में जंग फेरिक ऑक्साइड, कौन सी ऑक्साइड? फेरिक ऑक्साइड या फेरिक हाइड्रोक्साइड का मिश्रण होता है। लोहे में जंग लगने से भार बढ़ता है। लोहे की जंग से सुरक्षा उपाय निम्न है। देखो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया एग्जाम में कि लोहे में जंग लगने से लोहे का भार क्या होता है? बढ़ता है, क्या होता है? ये क्वेश्चन आपको BPSC Bihar public service commission का भी पूछा हुआ है और आप लोगों का जो लेवल है उसके एग्जाम में तो मैंने ना जाने कितने बार पूछा गया है। भारत में होने वाले एग्जामों में ये क्वेश्चन बहुत बार पूछ ली गई है, है ना। तो याद रखना कि लोहे में जंग लगने से लोहे का भार क्या होता है मेरे दोस्त? बढ़ता है। और लोहे में जो जंग लगना लगता है वो ऑक्सीजन और नमी के उसके उपस्थिति के कारण होती है। और लोहे में जंग जो लगती है वो क्या लगती है? फेरिक ऑक्साइड या फेरिक हाइड्रोक्साइड का एक क्या होता है? मिश्रण होता है।
नेक्स्ट, यहां पर देखिए लिखा है कि ब्लीचिंग पाउडर की प्रकृति क्या है। आपको यह बताना है कि ब्लीचिंग पाउडर की जो नेचर है वो क्या है। पहला ऑप्शन है ऑक्सीकारक अभिकर्मक, फफोलन अभिकर्मक, अपचायक अभिकर्मक, सेल्फोनेटिंग अभिकर्मक। ये चार ऑप्शन है। आपको ये बताना है इसमें कमेंट करके कि जो ब्लीचिंग पाउडर है उसकी नेचर क्या होती है, उसकी प्रकृति क्या होती है। अगर आप जानते हो तो जल्दी से Comment Box में आंसर दो, अन्यथा मैं बता रहा हूं, है ना। इसका जो राइट आंसर है प्यारे मित्र वो है आपका ऑक्सीकारक अभिकर्मक। अब यहां पर हम लोग देखेंगे इससे रिलेटेड कुछ जानकारियां, और ब्लीचिंग पाउडर से ना आपके एग्जाम में बहुत प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आइए मैं एक एक करके आपको बताने वाला हूं। ये देखिए यहां पर ब्लीचिंग पाउडर को छोड़ेंगे नहीं। ब्लीचिंग पाउडर की प्रकृति ऑक्सीकारक अभिकर्मक होती है। ब्लीचिंग पाउडर का अगर रासायनिक सूत्र पूछे तो आपको बताना है C A O C L C L होता है। तो ये चीज को याद रखना, सी ए ओ सी एल के हॉल सी एल होता है मेरे दोस्त। ये ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र बहुत बार पूछा जाता है। जल्दी से कमेंट करके आपको ये बताना है कि ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग कहां किया जाता है। अब देखिए आइए, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या है? कैल्शियम हाइपोक्लोरेट। ये याद रखना, ब्लीचिंग पाउडर का अगर आपको केमिकल नेम पूछ दे तो आपको बोलना है कैल्शियम हाइपोक्लोरेट। शुष्क बूझे चूने की अभिक्रिया क्लोरीन गैस के साथ कराने पर ब्लीचिंग पाउडर का प्राप्त होता है। ये देखिए, यह उसका केमिकल इक्वेशन है कि ब्लीचिंग पाउडर कैसे प्राप्त किया जाता है। ब्लीचिंग पाउडर बनाने की क्या विधि है? ब्लीचिंग पाउडर बनाने की दो विधियां निम्न है। एक तो हेजन क्लेवर विधि है, दूसरा है बेचमान विधि। तो इन विधियों से हम लोग ब्लीचिंग पाउडर को निर्माण करते हैं। आइए अब आगे देखेंगे और इसको बर्बाद करेंगे। ये देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह है, बोला है कि जब किसी वस्तु की चाल ध्वनि की चाल से अधिक हो जाती है, यानी कि जब किसी वस्तु की चाल जो है वो ध्वनि की चाल से क्या हो जाती है, अधिक हो जाती है, तो इसकी चाल को क्या कहा जाता है? ये बेटा बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जामों का पूछा हुआ है। आप लोग जब प्रीवियस ईयर देखोगे ना तब आपको पता चलेगा। और मेरा तो काम सुबह से शाम तक यही होता है। मैं सिर्फ झारखंड जेएसएससी का नहीं पेपर देखता हूं, मैं पूरे भारत में जितने भी एग्जाम होती है, जितने तरह के एग्जाम होते हैं, मैं सबका पेपर देखता हूं मेरे दोस्त। यही कारण है कि मैं हमेशा बोलता हूं कि ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है, ऐसा कोई क्वेश्चन अब बचा ही नहीं बेटा जो पूछना रह गया है, है ना। इसी कारण है कि जो क्वेश्चन का लेवल है वो क्या हो चुका है, बढ़ गया है, यानी अब आपको मन से पढ़ने की ज्यादा आवश्यकता है। तो यहां पर इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा, इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, उसे बोलते हैं सुपरसोनिक, है ना। आइए अब इससे रिलेटेड हम कुछ जानकारी भी आपको दे देते हैं।
यहां पर ये देखिए क्या लिखा हुआ है, जब किसी वस्तु की चाल ध्वनि की चाल से क्या होती है, अधिक, तो इसे क्या बोलते हैं हम लोग, सुपरसोनिक कहा जाता है, है ना। मनुष्य की जो श्रवण सीमा है, है ना, जो ऑडिबल साउंड रेंज है वो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक होती है। यदि ध्वनि तरंग की आवृत्ति 20 हर्ट्ज से क्या हो जाए, कम, तो इसे क्या बोलते हैं, अवश्रव्य तरंगे यानी कि इंफ्रासोनिक वे बोलते हैं। और अगर ज्यादा हो जाए तो, अगर 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा हो जाए तो क्या बोलते हैं उसे, Comment Box में Type करके आपको बताना है कि अगर साउंड की फ्रीक्वेंसी अगर 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा है तो उसे किस प्रकार की साउंड बोलते हैं, है ना। पराश्रव्य तरंगे का उपयोग हम लोग क्या करते हैं, अल्ट्रासोनोग्राफी में करते हैं, सोनो सोग्राम प्राप्त करना या जल में कीटाणुनाशक चीजों को मारने की काम करते हैं। यदि ध्वनि तरंग की आवृत्ति 20 हर्ट्ज से अधिक हो जाता है तो उसे क्या कहते हैं, पराश्रव्य तरंगे कहते हैं, यानी कि अल्ट्रासोनिक वेव कहते हैं। लो तुम लोग जवाब क्या दोगे बेटा, मैं तो बता ही दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर लेते हैं 14। बोला गया है कि आइजक न्यूटन द्वारा गति के कितने नियम प्रतिपादन किए गए थे। ये सबको पता है कि सर आइजक न्यूटन ने गति के 3 नियम दिए थे। कितने नियम दे दिए मेरे दोस्त, 3 नियम। नेक्स्ट, अब मैं चलूंगा यहां से आगे। अब यहां पर कुछ विशेष जानकारियां हैं। आइजक न्यूटन द्वारा गति के 3 नियम प्रतिपादित किए गए थे। न्यूटन गति के 3 नियम लिखे थे। पहला नियम क्या है, न्यूटन गति के प्रथम नियम, जब कोई वस्तु स्थिर अवस्था में है, स्थिर अवस्था में या सरल रेखा में एक समान गति कर रही है तो वह तब तक गति करती रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल आरोपित ना हो। यह बताता है न्यूटन के गति के प्रथम नियम। दूसरे नियम, न्यूटन के गति का दूसरा नियम क्या बताता है कि वस्तु के रेखीय संवेग में परिवर्तन की दर उस वस्तु का है ना, उस वस्तु पर लगाए गए बाह्य बल का समानुपाती होता है। यह बताता है न्यूटन के गति के दूसरा नियम, है ना। यह परिवर्तन बल की दिशा में होता है। न्यूटन का तृतीय नियम, दो वस्तुओं के परस्पर क्रियाओं में एक वस्तु द्वारा दूसरे वस्तु पर लगाए गए जो बल होता है, एक दूसरे वस्तु द्वारा पहले वस्तु पर लगाए गए बल का परिणाम क्या होता है, बराबर होता है, है ना। दिशा में एक दूसरे के क्या होते हैं, विपरीत होते हैं। तो ये जानकारियां था कि न्यूटन जो है ना वो गति के 3 नियम दिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है, यानी कि मैच नहीं खाता है। पहला है पेनिसिलिन। पेनिसिलिन की खोज किसने किया था, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, ये तो बिल्कुल सही है। इलेक्ट्रिक बल्ब का किसने किया था, थॉमस एल्वा एडिसन, ये भी सही है। चेचक का टीके के खोज एडवर्ड जेनर किया था, ये भी सही है। लेकिन टेलीफोन का जो आविष्कार किए थे वो जॉन लेगी बेयर्ड नहीं थे बेटा, ग्राहम बेल थे, इसलिए क्या है, गलत आंसर है। तो इसका राइट जो आंसर हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे, इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, ये सुमेलित नहीं है। अब आइए इससे जानकारी भी हम लोग कुछ ले लेते हैं।
ये देखिए क्या लिखा हुआ है, टेलीफोन जॉन लेगी बेयर्ड सुमेलित नहीं है, ठीक है ना। टेलीफोन का आविष्कार कौन किया था? ग्राहम बेल ने किया था। अब देखिए इस साइड मैं लेके आया हूं आपके लिए आविष्कार और इस साइड लिखा हुआ आविष्कारक करता। ये कुछ ऐसे आविष्कार है ना जो आपके पेपर में बार बार पूछा जाता है, तो बार बार पूछे जाने वाले चीजों को बेटा एकदम रट जाओ। क्या कर जाओ मेरे दोस्त, रट जाओगे तभी दुनिया के दौर में आगे रहोगे और तेरा सिलेक्शन होगा, ठीक है ना। तो अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि बताइए डायनेमो का खोज किसने किया है, तो माइकल फ्रेड किया था। चेचक के टीका का एडवर्ड जेनर किया था। इलेक्ट्रिक बल्ब का थॉमस अल्वा एडिसन किया था। पेनिसिलिन का अलेक्जेंडर फ्लेमिंग किए थे। ये सब चीजें ना आपको याद होनी चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। लिखा है कि घरों में खाना पकाने के लिए उपयोग की जाने वाली तरल पेट्रोलियम गैस एलपीजी निम्न में से किसका मिश्रण है। आपको यह बताना है कि जो एलपीजी होती है जिसका इस्तेमाल हम लोग घरों में खाना बनाने के लिए करते हैं, उसमें क्या मिला होता है, ये आपसे पूछा जा रहा है झारखंड जेएसएससी सीजीएल के पेपर 2023 में। क्या आप जानते हो तो जवाब दो। पहला ऑप्शन है मीथेन और प्रोपेन, दूसरा है प्रोपेन और ब्यूटेन, तीसरा हेक्सेन और प्रोपेन, चौथा है मीथेन और ब्यूटेन। क्या आपको पता है? नहीं पता है तो इधर देखिए, किधर? इधर देखो, इधर तेरा ध्यान किधर है रे, तेरा हीरो इधर है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका प्रोपेन और ब्यूटेन होते हैं। अब मैं हम यहां से कुछ जानकारी भी क्या करते हैं आपको लेते हैं। ये देखिए कितनी बड़ी बड़ी जानकारियां लगाया हूं। घरों में खाना पकाने के लिए उपयोग की जाने वाली तरल पेट्रोलियम गैस यानी कि एलपीजी प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण होता है। एलपीजी प्रोपेन, ब्यूटेन तथा आइसोब्यूटेन आदि के हाइड्रोकार्बन का क्या होता है, मिश्रण होता है। यह घरों में रसोई गैस के रूप में प्रयुक्त होता है। इसमें अत्यंत उच्च दाब पर प्रोपेन, ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन जैसी गैसें द्रवित होती है। प्राकृतिक गैस तथा पेट्रोलियम के प्रभावी आसमान से प्राप्त होता है। एलपीजी के रिसाव की पहचान के लिए इसमें इथाइल मरकैप्टन है ना मिला दिया जाता है। ये क्वेश्चन आपके पेपर का पूछा हुआ है कि बताइए कि एलपीजी में जब गैस का रिसाव होती है तो आप लोग दूर से पकड़ लेते हो ना कि कहीं ना कहीं गैस निकल रही है, उसमें ऐसा क्या मिला दिया जाता है जिससे ये सेंट फैल जाता है और हम लोग ये पकड़ पाते हैं कि कहीं ना कहीं गैस का रिसाव हो रहा है। तो आपको पता होनी चाहिए क्या मिलाया जाता है, इथाइल मरकैप्टन मिला दिया जाता है। सिगरेट लाइटर में क्या भरे होते हैं, ब्यूटेन गैस प्रयुक्त होता है। जो सिगरेट देखते हो ना, ऐसे ले लेता है और यहाँ पर ऐसे करता है फ्लैक्स, तो ये जो फ्लैक्स जलाता है इसमें क्या भरी होती है, तो ब्यूटेन भरी होती है। पेट्रोल का मुख्य संगठन ऑक्टेन है। गोबर गैस, प्राकृतिक गैस, बायोगैस एवं सेप्टिक टैंक निकालने वाली गैसों का मिश्रण एक मुख्यतः मीथेन गैस होती है। तो यहाँ से बहुत बढ़िया बढ़िया जानकारी निकल के आया है। क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर देखते हैं। कहता है किस घटना के कारण आकाश का रंग नीला होता है? क्या आपको पता है रंग के बारे में? जब कभी भी आपको रंग के बारे में पूछे है ना, तो सीधे आंसर देना है प्रकाश का प्रकीर्णन। अब देखो तो कहीं पर प्रकाश का प्रकीर्णन है? जी हाँ है, ऑप्शन नंबर डी में। तो लेट किस बात की, प्रकीर्णन को लगाइए और आगे बढ़ जाइए। तो चलिए यहां पर आते हैं। प्रकाश का प्रकीर्णन का कारण आकाश का रंग क्या होता है? नीला होता है, है ना, आकाश का रंग नीला होता है। प्रकाश का जो प्रकीर्णन होता है वो तरंग दैर्ध्य पर क्या करती है? निर्भर करती है, है ना मेरे दोस्त, इस बात को ध्यान रखना। लाल रंग के प्रकाश की जो तरंग दैर्ध्य होती है वो सबसे अधिक होती है तथा प्रकीर्णन क्या होती है? सबसे कम होती है। ये सब चीजें आपको याद रखना है। क्लियर है? नेक्स्ट, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक जटिल पदार्थ है जो पौधों को संरचनात्मक शक्ति प्रदान करता है? यानी कि पौधों को क्या देता है? शक्ति। पहला ऑप्शन है जाइलम देता है शक्ति, सेलुलोज देता है ऑप्शन, या फ्लोएम देता है, या कोशिका द्रव्य देता है। पौधों को शक्ति देने का काम करता है। कौन सा ऐसा जटिल पदार्थ है जो जो पौधों को संरचनात्मक शक्ति प्रदान करता है? तो शक्ति देने वाला एक ही चीज है बेटा, वो है आपका सेलुलोज। यानी तब इसका राइट आंसर क्या देना पड़ेगा मुझे? सेलुलोज देना पड़ेगा। अब आइए कुछ जानकारियां भी देख लेते हैं। सेलुलोज एक जटिल पदार्थ है जो पौधों को संरचनात्मक क्या देती है? शक्ति प्रदान करती है, ठीक है ना। इस बात को क्या रखना है? याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर लेते हैं अगला। क्वेश्चन नंबर उन्नीस बोल रहा है कि ट्रेकोमा नामक बीमारी से शरीर का निम्नलिखित में से कौन सा अंग प्रत्यक्ष तौर पर प्रभावित होता है? ये ये ट्रेकोमा लिखा हुआ है, एक होता है ग्लूकोमा, एक होता है ग्लूकोमा। तो बताइए जल्दी से Comment Box में Type करके कि जो ट्रेकोमा बीमारी है इससे हमारे शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? क्या आपको जानकारी है? अगर जानकारी है मेरे प्यारे मित्र तो लेट नहीं करना है, सीधे आंसर देना है। क्या आपको पता है? तो इसकी जो राइट आंसर है वो आंख है। अब मैं आपसे पूछता हूं अगला क्वेश्चन, एक होता है रिकेट्स। आपको यह बताना है कि रिकेट्स जब हमारे बॉडी में, हमारे शरीर में होती है तो उस वो हमारे शरीर को किस अंग को प्रभावित करती है। दूसरा होता है स्कर्वी, तो ये जो स्कर्वी जो बीमारी होती है वो शरीर के किस भाग को प्रभावित करते हैं। ये दो क्वेश्चन आपको Comment Box में है ना, इस दो क्वेश्चन का Comment Box में आपको जवाब देना है। क्यों? क्योंकि आपको बेटा झारखंड सीजीएल का, झारखंड उत्पाद सिपाही का, झारखंड में जेई का, आपको क्या करना है, झारखंड में मैट्रिक लेवल एग्जाम का रिजल्ट लेना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इन चीजों को जानकारी में रखना पड़ेगा। ट्रेकोमा नामक बीमारी, ट्रेकोमा नामक बीमारी शरीर का किससे है? आंखों से प्रत्यक्ष रूप में संबंधित है।
आंख की कॉर्निया का ये सांसिंग रोग होता है, इससे कॉर्निया में वृद्धि हो जाती है। इस रोग से बचने के लिए पेनिसिलिन, है ना, क्लोरोमाइसिटिसिन आदि का प्रयोग किया जाता है, है ना। हिपेटे, हिपेटाइटिस या पीलिया नामक रोग शरीर के किससे, यकृत को प्रभावित करता है। और क्षय रोग, क्षय रोग मतलब क्या, टीबी, ये फेफड़े को प्रभावित करता है। तो ये चीज को याद रखना मेरे दोस्त, मेरे भाई और मेरे मुझे चाहने वाले झारखंड के नौजवान साथी। निम्नलिखित में से कौन सा एक पत्ती का भाग है, यानी पत्ती का भाग है। पहला ऑप्शन है पिस्टल, स्टर्न, पेटियोल, सेपल। पत्ती यानी कि हमारा जो लीफ है, लीफ मतलब पत्ती, पत्ती का कौन सा भाग है? तो पत्ती का भाग मेरे को एक ही चीज यहां पर दिख रहा है, वो है आपका पेटियोल। सेपल तो कुछ और होता है, पिस्टल कुछ और होता है, सटर्ड कुछ और होता है। यानी कि जो हमारा पेटियोल है वो एक पत्ती का क्या है मेरे दोस्त, भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 लेने से पहले कुछ जानकारी। पेटियोल एक पत्ती का क्या है, भाग है। तने तथा शाखाओं के पर्व संधियों से निकलने वाले पार्श्व असमान भाग को पत्ती कहते हैं, ठीक है ना। हरित लवक की उपस्थिति के कारण पत्ती का रंग जो होता है वो क्या होता है, हरा होता है। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा हुआ है कि भाई बताओ पेड़ पौधों की जो पत्तियां होती है वो हरा होता है, क्यों होता है? तो आपको बताना है उसमें क्या होता है, हरित लवक होता है, यानी कि क्लोरोप्लास्ट होते हैं, है ना मेरे दोस्त। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 बोला है कि शाकाहारी जीव, शाकाहारी जो क्या है जीव है, वो खाद्य श्रृंखला में पोषण स्तर बनाते हैं। बताना है आपको कमेंट करके कि जो शाकाहारी जीव होते हैं वो जो हमारा खाद्य श्रृंखला है उसमें कौन सी पोषण स्तर पर वो आते हैं। पहला है ऑप्शन में पहला, चौथा, दूसरा, तीसरा। तो जो जो शाकाहारी जीव जंतु होते हैं ना, वो जो हमारा खाद्य श्रृंखला है, जो फूड चैन है, उसमें कितने नंबर पे आते हैं मेरे प्यारे मित्र, दूसरे नंबर पे आते हैं, ठीक है। तो इस बात को क्या रखना है, याद रखना है। नेक्स्ट हम लोग लेते हैं क्वेश्चन नंबर 22। ये 22 लेने से पहले कुछ जानकारियां फिर से आपको दे जा रही है। शाकाहारी जीव खाद्य श्रृंखला में दूसरा पोषण स्तर बनाते हैं, ठीक है ना। खाद्य श्रृंखला में मानव प्राथमिक एवं द्वितीय उपभोक्ता है। इकोसिस्टम में एक जीव से दूसरे जीव में भोज्य पदार्थ का स्थानांतरण खाद्य श्रृंखला कहलाता है तथा इसमें ऊर्जा का प्रवाह एक दिशा में होता है। यह भी क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं, यह भी क्वेश्चन आपको पूछे गए हैं कि खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का जो प्रवाह होता है वो किधर होता है, तो याद रखना एक दिशा में होता है, ठीक है मेरे दोस्त। आइए आगे बढ़ते हैं।
ये क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन है। तपेदिक, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, टीबी, टीबी मतलब ट्यूबरक्लोसिस, के टीके की खोज किसने की थी? यानी जो टीके की जो खोज है, यानी कि तपेदिक बोलो या याचमा बोल दो या फिर इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, टीबी, इसकी जो खोज किया था टीके का, इसका किसने किया था, ये आपको बताना है, जल्दी से जवाब दीजिए। तो पहला ऑप्शन है लुई पास्चर, दूसरा है लियोन कैलमेट और कैमाइल, कैमाइल गुइरिन। तो जल्दी से बताओ। तीसरा ऑप्शन है एडवर्ड जेनर, चौथा है जोनास साल्क और कैलामिन ग्यूरिन। तो जल्दी से नो लेट नो बेट कीजिए और आंसर को Comment Box में Type करके बताइए मेरे चाहने वाले प्यारे बच्चे। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका है ल्यूमेन कैलमेट और दूसरा नाम क्या है इनका, कैमाइन ग्यूरिन। ये दो ऐसे साइंटिस्ट थे जो टीबी के, है ना, टीके का खोज किया था। और जल्दी से कमेंट में बताओ कि टीबी की जो बीमारी होती है उसमें जो टीका लगाया जाता है उसका कौन सा टीका दिया जाता है। आज का ही सेशन में मैं करवाया हूं, टीबी में लगने वाली जो वैक्सीन होती है, है ना, टीके होते हैं, वो कौन सी होती है। ये देखिए, तपेदिक को हम लोग बोलते हैं, टीके की खोज लियोन कैलमेट और कैमाइल ग्यूरिन ने की थी। यह एक, यह रोग एक संक्रामक रोग है जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक जीवाणु के कारण क्या होता है, उत्पन्न होता है। इस रोग के उपचार के लिए स्पेक्ट्रोमाइसिन का इंजेक्शन लगाया जाता है, यह भी मैंने बता दिया है। आगे बताओ, कहता है लुई पास्चर ने रेबीज का टीका एवं दूध का पाश्चुराइजेशन की खोज की थी। चेचक के टीका की खोज कौन किया था? चेचक के टीके की खोज का खोज किया था एडवर्ड जेनर ने। अगर आपसे यह पूछा जाए कि रेबीज का टीका, रेबीज के टीके खोज किया था लुइस पास्चर, रेबीज का टिकट, अगर रेबीज, ये देखो रेबीज, रेबीज का टीका पूछे, रेबीज का टीका पूछे तो आंसर देना है लुइस पास्चर, और चेचक का टीका पूछे तो एडवर्ड जेनर की बोलताना है, ठीक है ना। दूध में जो पाश्चराइजेशन होता है उसकी खोज करके किसने बताया था? तो लुई पास्चर ने बताया था। अब देखिए यहां पर सूची वन दिया गया है और यहां पर सूची टू दिया गया है। यहां पर वो सारी बातें लिखी गई हैं कि भाई पोलियो में कौन सा टीका लगाया जाता है, बैक्टीरिया, बैक्टीरिया में कौन सा टीका लगाया जाता है, ये कौन सी, ये देखिए खोज किए हैं। तो अगर आपसे यह क्वेश्चन पूछा जाए कि पोलियो, पोलियो जो वैक्सीन है, पोलियो जो के जो टीके होते हैं उसकी खोज किसने किया, तो आपको बताना जॉन साल्क ने किया था। बैक्टीरिया की खोज किसने किया था? लुवेन हॉक। सल्फा ड्रग्स की खोज किसने? डॉक्टर गैमन। बीसीजी का यूरिन कॉलमेट, डीएनए संश्लेषण का कॉर्निवर। ये सारा एक खोज तरह, एक तरफ खोज है और उस एक तरफ खोज करता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, बर्बाद कर देंगे पूरा। आइए क्वेश्चन नंबर तेईस, बोला गया है कि निम्नलिखित में से किस गैस का उपयोग बिजली के बल्बों में किया जाता है? बिजली के जो बल्ब होते हैं ना, है ना, जो बिजली के बल्ब होते हैं जो आपके घरों में, आपके दीवारों में लगे होते हैं, उसमें कौन सी गैस होती है, ये आपसे पूछा गया। क्या आपके पास जानकारी है? क्या आप जानते हो? क्या आपके घर में बल्ब है? जल्दी से बताओ। तो जी बताइए कौन से होते हैं? Hydrogen, halogen, nitrogen, carbon dioxide. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है, इस प्रश्न का जो राइट आंसर है वो आपके हैं सी, यानी कि नाइट्रोजन साथ ही साथ आर्गन भी भरा होता है। इस बात को ध्यान देना है। और कमेंट करके ये मुझे बताओ कि बिजली का जो बल्ब होते हैं ना, उसमें फिलामेंट होता है, तो वो फिलामेंट जो होती है वो किसकी बनी होती है, ये आपको कमेंट करके बताना है। और बिजली है ना के बारे में ये बताना है कि बिजली की उपस्थिति का पता लगाने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का उपयोग करते हैं। लिखा है कि नाइट्रोजन गैस का उपयोग बिजली के बल्बों में किया जाता है, है ना, ये चीज आपको क्या करना है, याद रखना है, ठीक है। और इसमें कुछ विशेष नई चीज है, हाँ ये चीज ये याद रखना है कि हाइड्रोजन को क्या कहा जाता है, ये हाइड्रोजन को कहा जाता है भविष्य का ईंधन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है जो आपके एग्जाम में आता है। दूसरा, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहा जाता है, शुष्क बर्फ कहा जाता है। ये भी चीज आपको याद रखना है मेरे दोस्त, मेरे भाई, ये मेरे भाई, मेरे चाहने वाले प्यारे बच्चे, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके झारखंड के विभिन्न एग्जामिनेशनों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 लेने से पहले 24 देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस तत्व का उपयोग पानी के उपचार या शुद्धिकरण के लिए किया जाता है? आप लोग को पता है जो बड़े बड़े टैंकर होते हैं पानी का, उसमें कीटाणु जीवाणु आ जाती है, तो भाई उसको शुद्ध करना होता है, तो उसको शुद्ध करने के लिए उसमें हमने क्या डालते हैं, जल्दी से बताओ Comment Box में। पहला ऑप्शन है मैग्नीशियम, दूसरा है सीसा, तीसरा है क्लोरीन, चौथा है पोटेशियम। मेरे प्यारे मित्र, तो क्या तुम्हें पता है इसमें जो राइट आंसर है वो आपका है क्लोरीन। तो हम लोग कीटाणुओं से पानी को बचाने के लिए क्लोरीन गैस का छिड़काव करते हैं। नेक्स्ट आइए कुछ जानकारियां भी इसको देखते हैं। क्लोरीन तत्व का उपयोग पानी के उपचार के लिए किया जाता है। क्लोरीन तत्व की खोज किसने किया था? सीले ने किया था। यह एक अत्यंत क्या है, क्रियाशील गैस है। शुष्क व बूझे चूने में क्लोरीन गैस प्रवाहित करने पर विरंजन चूर्ण का निर्माण होता है। ठीक है, ये चीजें आपको याद रखनी थी। अब हम अपनी गाड़ी को आगे बढ़ाते हैं और लेते हैं क्वेश्चन नंबर 25। निम्नलिखित में से कौन सा संक्रामक रोग का एक उदाहरण है? संक्रामक रोग का आपसे पूछा गया है, उदाहरण है। पहला ऑप्शन है मनोभ्रंश, फुफ्फुसीय उच्च रक्तचाप, यानी कि अगला है मधुमेह और अगला है तपेदिक। संक्रामक रोग है। मैं आज ही बताया था कि जो टीबी है, जो ट्यूबरक्लोसिस।
है, जो तपेदिक है वो एक क्या है, संक्रामक रोग है। और फिर से वही क्वेश्चन आपको देखने को मिला है, लेकिन पूछा कुछ और है मेरे दोस्त। आइए आपको कुछ विशेष जानकारियां भी दिखाते हैं। तपेदिक एक संक्रामक रोग का क्या है, उदाहरण है। तपेदिक या क्षय रोग यानी कि टीबी यानी कि ट्यूबरक्लोसिस माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक जीवाणु से होता है। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस जीवाणु जब लिम्फेटिक ग्रंथियों में घुसते हैं तो ग्रंथियों में क्षय तथा कंठमाला उत्पन्न कर देते हैं। माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस जीवाणु आंतों में आंतों में आंत्र क्षय, मस्तिष्क में मस्तिष्क क्षय तथा अस्थियों में अस्थि क्षय उत्पन्न कर देते हैं। यानी सब कुछ को क्या कर देता है, वो नष्ट कर देता है मेरे दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26 लिखा है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग कारक कालाजार कालाजार रोग का कारण होता है। कालाजार कौन फैलाता है, आपसे ये सीधे तौर पर पूछा जा रहा है। पहला ऑप्शन है जीवाणु, कवक, विषाणु, प्रोटोजोआ। क्या तुम्हें याद है जागा जागा रहते थे? जल्दी से बताओ क्या इसका आंसर होगा। इसका जो राइट आंसर होंगे वो आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। कालाजार जो बीमारी फैलाता है ना वो प्रोटोजोआ फैलाता है। अब यहां पर कुछ रिलेटेड जानकारियां देखते हैं। प्रोटोजोआ रोग कारक कालाजार रोग का कारण बनता है। कालाजार रोग है ना लिस्मैनिया नामक प्रोटोजोआ से फैलता है। लिस्मैनिया परजीवी का वाहक बालू मक्खी होती है। कौन सी मक्खी होती है? बालू मक्खी होती है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन है, जल्दी से जवाब बताइए आप। निम्नलिखित में से किस प्रकार के दर्पण में प्रकाश का पार्श्व व्युत्क्रम प्रदर्शित होता है? यानी पार्श्व क्रम से जो उल्टे होते हैं, क्या तुम्हें याद है? है ना, आपको बताना है। अवतल दर्पण, समतल दर्पण, आयताकार दर्पण या उत्तल दर्पण। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन में से एक है। पार्श्व रूप से जो उल्टा प्रतिबिंब बनते हैं ना वो आपका समतल दर्पण में बनते हैं, यानी लेफ्ट का चीज राइट में और राइट का चीज लेफ्ट में। अगर इमेज लेफ्ट वाला राइट में बनता हो और राइट वाला लेफ्ट बनता हो तो इस प्रकार का इमेज को बोलते हैं पार्श्व व्युत्क्रमण। तो यहां पर जो राइट आंसर होंगे वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। यहां पर देखिए कुछ स्पेशल जानकारियां हैं। समतल दर्पण में प्रकाश का पार्श्व व्युत्क्रम प्रदर्शित करता है। समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदैव हमेशा क्या होता है? आभासी होते हैं, सीधा एवं वस्तु से समान आकार का होता है। समतल दर्पण में प्रतिबिंब पीछे उतना ही प्रतिबिंब समतल दर्पण में प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतना ही दूरी पर बनता है जितने दूरी पर दर्पण से सामने वस्तु रखा होता है। ये सारी चीजें हैं आपको क्या समतल दर्पण की क्वालिटी को दर्शा रहा है। आपको क्या करना है, इसको मन से पढ़ना है। मैं टेलीग्राम पे इसको पीडीएफ को आंसर सहित अपलोड कर दूंगा आज का आज ही। नेक्स्ट, सीएनजी का मुख्य संगठन क्या है? सीएनजी में पूछा गया है, सीएनजी जल्दी से Comment Box में Type करके बताइए कि सीएनजी का फुल फॉर्म क्या होता है। आपके पेपर में यह भी पूछा जा चुका है। पहला ऑप्शन है इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, मीथेन। आपको पता है सीएनजी का जो गैस होती है ना, उसमें जो मुख्य संगठन होता है उसका नाम होता है मीथेन। नेक्स्ट प्यारे मित्र देखिए कुछ स्पेशल जानकारियां आपके लिए। सीएनजी का मुख्य संगठन क्या होता है? मीथेन होता है। सीएनजी का पूर्ण रूप क्या होता है? कंप्रेस्ड नेचुरल गैस होता है। ठीक है, ये चीज आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर उनतीस बोलता है कि एक तत्व का परमाणु क्रमांक सत्रह है, यह क्या है? बताओ। एक तत्व है, एक एलिमेंट है जिसका परमाणु क्रमांक क्या है? सत्रह। तो पूछा जा रहा है ये क्या है? पहला ऑप्शन है यह एक क्षारीय है, यह एक दुर्लभ गैस है, एक हैलोजन गैस है, एक संक्रमण धातु है। जल्दी से बताइए कि कोई भी एलिमेंट है जो जिसका परमाणु क्रमांक सत्रह है, तो बताना है कि यह क्या होगा। क्या आपको पता है? केमिस्ट्री आपने पढ़ रखा होगा, जल्दी से जवाब दीजिए। ये जो होते हैं प्यारे मित्र वो हैलोजन ग्रुप का सदस्य होता है, यानी कि option number C will be the right answer of this question. Next अगले क्वेश्चन पे आते हैं, लेकिन अगले से पहले कुछ जानकारियां भी आपके साथ होनी चाहिए। एक तत्व का परमाणु क्रमांक कितना है? सत्रह है। यह एक क्या होगा? हैलोजन गैस होगा। परमाणु क्रमांक सत्रह किसका होता है? क्लोरीन का। परमाणु द्रव्यमान कितना क्लोरीन का होता है? पैंतीस दशमलव पांच। हैलोजन ग्रीक भाषा का एक शब्द है जिसका अर्थ है लवण, जिसका अर्थ क्या है? लवण, है ना। आपको फ्लोरीन हो गया, क्लोरीन हो गया, ब्रोमीन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, ये सब सामान्य रूप से क्या है? हैलोजन है। हैलोजन को आवर्त सारणी में वर्ग सत्रह में रखा गया है। ठीक है। आयोडीन एक बैंगनी रंग का ठोस धातु है। क्लोरीन की खोज किसने किया था? सीले। एक बार फिर से बता दिया। तो ये सब सारी जानकारियां आपको क्या रखनी है? याद रखनी है। आज का लास्ट क्वेश्चन लेते हैं जो कि बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन में से एक है। पहला क्वेश्चन है कि प्रोटीन डॉट डॉट का एक अभिन्न अंग है, एंजाइमों का, कोशिका झिल्ली का, एंटीबॉडी का, या इनमें से सभी का। तो प्रोटीन जो है ना मेरे दोस्त, वो बहुत ही अत्यंत आवश्यक चीज है, और एंजाइम जितने के जितने होते हैं सब प्रोटीन का बता होता है, और ये जो कोशिका झिल्ली होता है, एंटीबॉडी, सब में प्रोटीन की आवश्यकता होती है। यानी ऑप्शन नंबर डी जो है वो यहाँ राइट आंसर दिखा रही है। अब यहाँ पर कुछ स्पेशल सी जानकारियां जो रखी गई है वो ये रहा है, इसको मन से इज्जत के साथ क्या कर लेना है, पढ़ लेना है। अब बताओ आप लोग कि आज की जो क्लास करवाया, जो मैं झारखंड जेएसएससी का करवाया, चाहे वो सीजीएल हो, है ना, झारखंड के जितने भी एग्जाम होने वाले हैं सब में साइंस काम आएगी। और आप ये बताओ कि आज की क्लास करके आपको कैसा लगा, क्या आप खुश हो पाए? अगर हमारे चैनल पे आप पहली बार आए होंगे तो सबसे पहले क्लास को मन से देख लीजिएगा, और अगर क्लास अच्छी लगी तो चैनल को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और बहुत ज्यादा खुश हो जाइएगा तो अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। और जी हाँ दोस्तों, एक बात याद रखना, मैं शुक्रवार से आपको लाइव क्लास लेने वाला हूं शाम का छह बजे, इसे भूलना नहीं है। Thank you, bye bye.